Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ South Indian Red chutney की रेसिपी, जो हम इडली, डोसा और वड़ा के साथ खाते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है।
तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें one tablespoon vegetable oil लेते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच चना दाल और एक चम्मच उड़द दाल डाला है और इसे अच्छी तरह से पका लिया है। ये जैसे ही रेड कलर की दिखने लगती है, इसके बाद हम यहाँ पे तीन से चार लहसुन की कली ऐड कर देते हैं और इसे भी अच्छी तरह से पका लेते हैं। इसके बाद हम तीन से चार लाल मिर्च डालेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक बड़ा प्याज लिया है जिसके टुकड़े कट करके डाले हैं। प्याज डालने के चार से पाँच सेकंड के बाद अब हम एक बड़ा टमाटर लेते हैं और इसे भी बारीक कट करके इसमें ऐड कर देते हैं। यदि आप छोटा टमाटर ले रहे हैं तो आप यहाँ पे दो या तीन भी यूज़ कर सकते हैं। जब तक अब हम इसे इतना पकाते हैं जब तक कि ये टमाटर हमारा अच्छी तरह से पक ना जाए। दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर इसे पकाने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा टमाटर अच्छी तरह से गल चुका है। अब हम इसे ठंडा करते हैं और मिक्सर जार में डालते हैं। हम इसमें थोड़ी सी हल्दी, स्वाद अनुसार नमक और दो से तीन चम्मच इमली की चटनी ऐड कर देते हैं। अभी इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इससे हम ग्राइंड कर लेंगे। आपको ग्राइंड करते टाइम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना रहेगा। आप देख सकते हैं कि हमारी चटनी बनकर रेडी है, बट हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए फ्राई पैन में थोड़ा सा थोड़ा सा ऑयल लेंगे। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें थोड़े से राई के दाने और करी पत्ता ऐड कर देते हैं। जैसे ये तड़क जाते हैं हम इसे हमारी चटनी में तड़का को ऐड कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी चटनी बनकर रेडी है। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है, तो आप एक बार ज़रूर घर पर इसे ट्राई कीजिएगा। यदि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.